Very very welcome to all. साथियों, प्रत्येक दिन की तरह आज भी इवनिंग को JSSC CGL paper third GS का प्रश्न पत्र एमसीक्यू के रूप में आपके सामने रेडी है और आज है झारखंड जीके के टॉप 15 प्रश्न। और मैं उम्मीद करता हूं आप इस 15 में से कम से कम 10 दस प्रश्नों का उत्तर सही करने का प्रयास करें और जो 10 प्लस सही करते हैं समझ जाइए आपकी तैयारी बेस्ट है और रिजल्ट आपकी बनेगी और आप एग्जाम के किंग बनेंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहला एमसीक्यू। हाँ, और स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप jssc cgl की तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल प्रत्येक दिन इवनिंग सिक्स टू सेवन के बीच यहाँ पर वीडियो अपलोड कर दी जाती है Exam Fighter No 1 पर, और इसलिए आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें और दोस्तों के बीच शेयर करें ताकि सबकी तैयारी हो सके। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो स्टार्ट करते हैं। पहला एमसीक्यू आपके सामने रेडी है। स्वतंत्रता सेनानी मोपना मांझी और केतन महतो की मृत्यु कहाँ हुई थी? स्वतंत्रता सेनानी मोपना मांझी और केतन महतो की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इन ये दोनों स्वतंत्रता सेनानी झारखंड के थे और ये सविनय अवज्ञा आंदोलन जो गांधी जी ने चलाया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन, उस दौरान में इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और इसी दौरान इन्हें जेल कर दिया गया था और इन्हें पटना जेल में रखा गया था। यहीं पर इसकी मृत्यु हो गई। तो मृत्यु कहाँ हुई थी? तो पटना जेल में, यानी पटना में मृत्यु हो गई थी। राइट आंसर ए है इसका। क्वेश्चन नंबर टू, बारात के बाद महिलाएं जो लोक नृत्य करती है उसका नाम क्या है? झारखंड क्षेत्र में ये लोक नृत्य से संबंधित प्रश्न है। बारात के बाद महिलाएं जो लोक नृत्य करती है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम होता है साथियों डमकच, या कहीं कहीं डोमकच भी मिलेगा, दोनों एक ही होता है, डमकच। बारात जाने के बाद महिलाएं घर में ये नृत्य करती है, इसे डमकच कहा जाता है। घरेलू लोक नृत्य है। ताना भगत किस वर्ष अपनी मांग कांग्रेस के सामने उठाने के लिए राजी थे? ताना भगत जो कि गांधी जी से काफ़ी प्रभावित थे, झारखंड के ताना भगत, इन्होंने अपनी मांगों को कांग्रेस के मंच से उठाना प्रारंभ किया। तो इसको कांग्रेस के मंच से अपनी मांगों को उठाने के लिए कब राजी हुए थे, कब से इन्होंने उठाना प्रारंभ किया? तो 1920। और सहयोग आंदोलन के दौरान इनका गांधी जी से संपर्क हुआ था। गांधी जी जब रांची आए थे, इसके बाद 1920 से इन्होंने कांग्रेस के मंच से अपनी मांगों को उठाने के लिए प्रयास करना प्रारंभ कर दिया था।
अगला प्रश्न है, संथाल हुल विद्रोह के नेता कौन थे? काफी फेमस है संथाल विद्रोह, जिसे संथाल विद्रोह कहते हैं। और संथाल विद्रोह जो कि 1855 में हुई थी, ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है। संथाल विद्रोह कब हुआ था? 1855 में। तो संथाल विद्रोह को हुल भी कहा जाता है। और ये हुल कब हुआ था? इसका आरंभ 30 जून 1855 को हुआ था। 30 जून 1855 को, इसलिए 30 जून को हम लोग प्रत्येक साल हुल दिवस मनाते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है संथाल हुल विद्रोह के नेता कौन थे? तो इस विद्रोह के नेता सीधो, कानू, चांद और भैरव थे। मतलब यहाँ पे सीधू भी है, कानू भी है, भैरव भी है, चांद नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट होगा, उपर्युक्त सभी। सिद्धू, कानू, चांद, भैरव इसके प्रमुख नेता थे। 1855 में हुआ था और डेट था 30 जून 1855, भोगनाडीह। अगला प्रश्न है, Jharkhand में कितने सदन है? विधायिका में Jharkhand में कितने सदन है? कुछ राज्यों में दो सदन होते हैं, लेकिन Jharkhand में एक सदन है। सिर्फ यहाँ पर क्या है, विधानसभा, विधान परिषद नहीं है। तो Jharkhand में कितने सदन है? एक सदन है। Jharkhand की विधानसभा एक सदनीय है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग। खतास खां, खतास खां जिसने अठा पंद्रह सौ अड़तीस में, खतास खां जिसने पंद्रह सौ अड़तीस में पलामू के चेरो शासक पर आक्रमण करके उसे लूटा, किसका सेनापति था? इसने पलामू के चेरो शासक पर आक्रमण कर उसे लूटा था। किसने? खतास खां ने। तो पूछा जा रहा है किसका सेनापति था? बाबर का, हुमायूं का, शेरशाह का, अकबर का। तो साथियों ये शेरशाह का सेनापति था। खतास खां शेरशाह का सेनापति था, जिसने 1538 में कहाँ आक्रमण किया? पलामू। पलामू में किसका शासन था? चेरों का। यहाँ दो तीन प्रश्न बन सकते हैं। पलामू में किसका शासन था, रहता था? तो चेरों का। और पलामू पर आक्रमण शेरशाह के सेनापति खतास खां ने कब किया था? 1538 में। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति मलिक बया ने आक्रमण कब किया था? मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति मलिक बया ने हजारीबाग पर आक्रमण कब किया था? मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति कौन थे? मलिक बया। इसने हजारीबाग पर आक्रमण किया था, तो कब किया था? 1340 में। डी इसका राइट आंसर होगा। तो इस तरह से भी इसको तैयार करना है। मोहम्मद बिन तुगलक के किस सेनापति ने हजारीबाग पर आक्रमण किया था? तो मलिक बया। या तो किस तुगलक शासक के सेनापति ने हजारीबाग पर आक्रमण किया था? मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति का क्या नाम था जिसने हजारीबाग पर आक्रमण किया था? मलिक बया।
कब किया था? 1340 में। दो तीन प्रश्न इससे बन सकते हैं, अलग अलग तरीके से देख लीजिएगा। घोटुल आपसे पूछा जा रहा है, घोटुल जो संस्था होती है इसका ये क्या है? घोटुल एक्चुअली में होता क्या है? तो युवा गृह है जनजातियों का, बहुत सारे जनजातियों का युवा गृह को हम लोग घोटुल बोलते हैं। जैसे किसी का गीती ओरा होता है, किसी का घुमकुरिया होता है, इसी तरह कुछ जनजातियों का युवा गृह है घोटुल। तो घोटुल किसका युवा गृह है? संथालों का युवा गृह है घोटुल। तो आपसे पूछा जा रहा है घोटुल क्या है, तो युवा गृह किसका? संथाल का। नेक्स्ट, चने की खेती सबसे ज़्यादा किस जिले में होती है? चने की खेती झारखंड के सबसे ज़्यादा किस जिले में होती है? तो चना की खेती के लिए पलामू फेमस है, पलामू में सबसे ज़्यादा चना की खेती होती है। अगला प्रश्न आपके सामने तैयार है, क्या आप तैयार हैं? जमशेदपुर किस नदी के किनारे स्थित है? बहुत बार ऐसे एग्जाम में पूछा गया है, जमशेदपुर किस नदी के किनारे स्थित है? तो स्वर्ण रेखा। और अगर आपसे पूछा जाएगा किन दो नदियों के संगम पर, तो स्वर्ण रेखा और एक नदी है खरकई, खरकई। तो स्वर्ण रेखा और खरकई नदी के संगम पर है हमारा जमशेदपुर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। झारखंड राज्य में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? झारखंड में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? जलोढ़, लेटेराइट, काली, लाल। तो झारखंड में सबसे ज़्यादा लाल मिट्टी पाई जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा उपजाऊ नहीं होती है। नेक्स्ट, अगले प्रश्न की ओर। झारखंड राज्य की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना क्या है? झारखंड की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो दामोदर घा नदी घाटी परियोजना झारखंड की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है। कनाडा बांध किस नदी पर स्थित है? कनाडा बांध, कनाडा बांध सबसे पहले आप जान लें कनाडा बांध किसको कहते हैं? जो मसानजोर डैम है जो झारखंड के दुमका जिले में स्थित है, उसी को हम लोग कनाडा डैम भी बोलते हैं या कनाडा बांध भी बोलते हैं। और ये मयूराक्षी नदी पर स्थित है, मयूराक्षी नदी पर। अगला प्रश्न, जनसंख्या के दृष्टिकोण से झारखंड राज्य का भारत में कौन सा स्थान है? 2011 के सेंसस के अनुसार आपसे पूछा जा रहा है, जनसंख्या के दृष्टि से झारखंड राज्य का भारत में कौन सा स्थान, जैसा कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ है? यूपी में। तो इसी तरह पूछा जा रहा है यूपी के बाद फिर इस तरह झारखंड का कौन सा नंबर है जनसंख्या में, तो झारखंड का तेरहवां नंबर है। राइट आंसर इसका सी होगा। जनसंख्या के दृष्टिकोण से झारखंड पूरे भारत में जितने राज्य है उसमें तेरहवां नंबर पर आता है।
एक नंबर पर यूपी आता है। झारखंड राज्य का सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? झारखंड राज्य का सबसे कम सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो रामगढ़। बी नंबर इसका राइट आंसर। तो रायगढ़ वहाँ पे आपको दिख रहा होगा, रायगढ़ नहीं, आपको रामगढ़ पढ़ना है। ये रामगढ़ है। रामगढ़ सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला है झारखंड का। इसका राइट आंसर बी होगा। तो ये थे टॉप एमसीक्यू झारखंड जीके से संबंधित। उम्मीद करता हूँ आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगा। और साथियों, ऐसे ही प्रत्येक दिन इवनिंग में छः से सात के बीच वीडियो इस चैनल पर अपलोड कर दी जाती है। और अगर इस तरह का वीडियो आपको चाहिए, आपको लाभदायक लगे, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि प्रत्येक दिन आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। Thank you for watching this video and connecting with Exam Fighter number one.